सुवाल्की गैप काफ़ी चर्चा में है। कहाँ पर स्थित है इसकी लोकेशन आप समझ लीजिए। ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अभी हाल ही में जो गतिविधियाँ चल रही हैं यूक्रेन के आसपास, जो तनाव का माहौल है, तो ये गैप काफ़ी चर्चा में है। कहाँ पर स्थिति है आप देख लीजिए, पोलैंड और लिथुआनिया के मध्य में ये स्थित है। और बेलारूस और रूस का जो ये पूर्वी भाग है इसके बीच एक ब्रिज का ये काम करती है, इसलिए आप समझ सकते हैं कितनी महत्वपूर्ण है सामरिक दृष्टि से ये Suwalki gap. NCLT national company law tribunal, इसने हाल ही में जी एंटरटेनमेंट और सोनी पिक्चर्स नेटवर्क्स इंडिया के विलय को मंजूरी दे दी है। एक बड़ा विलय इसको माना जा रहा है। सुस्वागतम ये एक ऑनलाइन पोर्टल है ताकि आराम से बहुत सुविधाजनक तरीके से सुप्रीम कोर्ट परिसर में कोई इंटर कर सके, चाहे वो पत्रकार हो, कोई पेशकार हो, वकील हो, ऑफिसर्स हों, एम्प्लॉई हों, सबके लिए। तो सर्वोच्च न्यायालय परिसर में स्वागत के लिए सुप्रीम कोर्ट द्वारा ऑनलाइन पोर्टल शुरू किया गया है सुस्वागतम। बंगलुरु, यहाँ पर इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल 2023 आरंभ हुआ है। कहाँ पर? इंडिया स्टार्टअप फेस्टिवल 2023 बेंगलुरु में। उत्तर प्रदेश में 9 अगस्त को आपको पता है, 9 अगस्त 1925 को काकोरी ट्रेन एक्शन ये घटना हुई थी। तो 9 अगस्त काकोरी ट्रेन एक्शन की अट्ठानवेवीं वर्षगांठ पर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम शुरू हुआ। कुपवाड़ा, इसकी शुरुआत मुख्यमंत्री ने की। पंच प्रतिज्ञा भी इसमें, पांच प्रतिज्ञा भी मुख्यमंत्री के द्वारा लोगों को दिलाई गई। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने आह्वान किया प्रदेश की जनता से कि जो जो आपके नज़दीक के शहीद स्मारक हों वहां पर जा करके सेल्फी अपनी खींच करके उसको पोस्ट करें। कुपवाड़ा जम्मू कश्मीर में स्थित जिला है। यहाँ पर एलओसी के पास, लाइन ऑफ कंट्रोल के पास भारत के पहले पोस्ट ऑफिस की स्थापना की गई भारत सरकार के द्वारा। कहाँ पर की गई है? कुपवाड़ा में। इंटरनेट रेजिलियंस इंडेक्स 2023 संबंधित एक रिपोर्ट आई है जिसके अनुसार इंटरनेट लचीलेपन में, रेजिलियंस में भारत दक्षिण एशिया क्षेत्र में छठे स्थान पर है। तो पहले स्थान पे भूटान है, दूसरे पे बांग्लादेश है, तीसरे पे मालदीवा है, चौथे पे श्रीलंका है, ठीक है, पांचवें पे नेपाल है और छठे पे भारत है। भारत दक्षिण एशिया क्षेत्र में छठे स्थान पर है। बेलेम घोषणा किससे संबंधित है, ये प्रश्न आ सकता है। तो ये अमेजन बेसिन में जैव विविधता संरक्षण से संबंधित है। अमेजन जो वन क्षेत्र हैं उनमें जैव विविधता के संरक्षण से संबंधित है। अमेजन शिखर सम्मेलन हाल ही में अमेजन संधि संगठन के नेताओं द्वारा इसकी बैठक आयोजित हुई। इसमें जारी एक साझा बयान है बेलेम घोषणा, जो चिंता व्यक्त करता है जैव विविधता जो नाश हो रहा है, चाहे आवास के कारण हो, चाहे फिर जंगल की हालिया जो घटनाएँ हुई, आग की घटनाएँ हुई, उसके कारण हो। केरलम, देखिए केरल में आपको पता है कि चेर शासकों का यहाँ पर प्रभुत्व रहा, काफी लंबा शासन रहा। संगम युग आप जब पढ़ते होंगे तो चेरों चेरों के बारे में पढ़ते होंगे। तो चेरलम से बना है केरलम। केरलम एक मलयाली भाषा है जिसका प्रथम वर्णन अशोक के द्वितीय शिलालेख में होता है चेर राज्यों का। तो केरल अंग्रेजी नाम था, केरलम मलयालम नाम है। इसी वजह से केरल विधानसभा ने राज्य का नाम बदल करके केरलम कर देने का प्रस्ताव पारित किया है। आपको पता है राज्य के नाम सीमाओं में परिवर्तन का जो अधिकार है भारतीय संसद को है, अनुच्छेद तीन के तहत। अनुच्छेद तीन के तहत साधारण बहुमत के माध्यम से, ध्यान रखिएगा, एक बार फिर बोल रहा हूं आप लोगों से, अक्सर कंफ्यूजन हो जाती है अनुच्छेद तीन और अनुच्छेद दो में। अनुच्छेद दो क्या करता है, किसी बाहरी क्षेत्र को देश में मिलाने के लिए, अपने किसी राज्य क्षेत्र में मिलाने के लिए, उसके लिए अनुच्छेद दो का प्रयोग होता है। अनुच्छेद तीन का प्रयोग होता है कि जो राज्य मौजूद हैं, राज्य क्षेत्र के किसी राज्य के नाम में सीमाओं में परिवर्तन, एक से अधिक राज्यों की सीमाओं को मिलाकर एक नया राज्य बनाना, या फिर किसी एक राज्य की सीमा को किसी अन्य राज्य में मिला देना, या किसी एक राज्य क्षेत्र को किसी अन्य राज्य क्षेत्र को सौंप देना, ये सारी चीजें, या फिर एक राज्य से कई राज्यों को आ, उसमें से निकाल करके कई राज्यों का निर्माण कर देना, जैसे उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड को निकाल दिया गया, मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ को निकाल दिया गया, बिहार से झारखंड को निकाल दिया गया, इस तरीके से। तो अनुच्छेद तीन के तहत ये अधिकार है संसद को। राज्य इसमें केवल अपना राय दे सकते हैं, राज्यों को केवल राय देने का अधिकार है, और राय चाहे ना में हो चाहे हाँ में हो, उससे कोई इस उद्देश्य पर फर्क नहीं पड़ता है। हालाँकि राज्य अक्सर विधेयक पारित करके अपनी राय देते रहते हैं। इसके पहले उत्तर प्रदेश सरकार ने भी राज्य को चार भागों में विभाजित करने का प्रस्ताव पारित किया था। चूंकि वो संसद का अधिकार है इसलिए वो एग्जीक्यूट नहीं हुआ। इसको राष्ट्रपति द्वारा शुरू किया जाता है। राष्ट्रपति संसद पटल पे रखवाने से पहले, इस प्रस्ताव को रखवाने के पहले राज्य सरकारों से जो इससे प्रभावित होंगे फैसले से उनकी राय लेता है। एक निहित समय उसके लिए देता है कि इतने समय में राय दीजिए। अब उस निहित समय में वो राय दे दें, चाहे हाँ में दें चाहे ना में दें तब भी, और राय न दें तब भी, उस समय के बीच जाने के बाद राष्ट्रपति उसे संसद पटल पर रखवाएगा और संसद से पारित होने के बाद दोनों सदनों में साधारण विधेयक साधारण बहुमत द्वारा पारित होने के बाद ये माना जाएगा कि अब ये निर्णय जो है वो हो गया है। तो आप समझिएगा कि अनुच्छेद तीन बहुत महत्वपूर्ण है इस संदर्भ में। तो केरलम के लिए जो केरल विधानसभा ने राज्यसभा, राज्य का नाम बदल करके केरलम करने का प्रस्ताव पारित किया है, इसका तभी असर होगा जब संसद में ये विधेयक लाया जाए। भारतीय संविधान अनुच्छेद तीन, अनुच्छेद दो, इसमें अंतर समझिएगा। एक प्रश्न है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में 180 देशों में भारत का स्थान क्या है? ये प्रश्न आपके लिए है, इसका उत्तर आपको देना है। पुराना प्रश्न है, लेकिन अब आप लोगों से कभी-कभी हम प्रश्न भी इस तरीके से किया करेंगे, तो आप लोग इस प्रश्न का उत्तर दें कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में 180 देशों में भारत का स्थान क्या है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। बहुत बहुत धन्यवाद।